उधारण उन्निस समीकरण 5x धन 3y बराबर 12 एवं 5x धन 9y बराबर 15 का हल ज्यात कीजिए समीकरण 5x धन 3y बराबर 12 की तुलना हम समीकरण निकाय A1x धन B1y बराबर C1 से करेंगे तो जब हम इसे तुलना करेंगे तो इसमें A1 का मान जो है वो है 5 उसी तरह से B1 का मान हमारे पास 3 है और C1 का मान हमारे पास 12 है हमने 5x धन 3y बराबर 12 को समीकरण निकाय A1x धन B1y बराबर C1 से तुलना करने के बाद A1 का मान 5, B1 का मान 3 और C1 का मान 12 प्राप्त किया एवं समीकरण 15x धन 9y बराबर 15 में समीकरण निकाय A2x धन B2y बराबर C2 से हम इसकी तुलना करेंगे तो हमें A2 का मान 15 प्राप्त होंगा उसी तरह से B2 बराबर यहां पर 9 है और C2 का मान C2 के स्थान पर 15 है तो C2 का जो है वह 15 होगा अब A1 बटा A2 A1 बटा A2 यहां देखे A1 5 है और यह 15 तो यह हो गया 5 बटा 15 यह A1 बटा A2 का मान उसी तरह से हम B1 बटा B2 का मान बराबर यह 3 बटा 9 ले लेंगे और उसी तरह से C1 बटा C2 बराबर 12 बटा 15 हमने C1 बटा C2 बराबर 12 बटा 15 लिया हम अंच और हर में कहीं इसको 5 से काटेंगे तो A1 बटा A2 बराबर 5 यह 5 और 5 तिया 15 तो A1 बटा A2 बराबर 1 बटा 3 आया उसी तरह से हम B1 बटा B2 का सरल रूप लिखेंगे तो 3 बटा 9 तीन के पहाड़े में काटेंगे तीन एकम 3 तीन तीन नौ यहां 1 बटा 3 आ गया और तो उसी तरह से C1 बटा C2 बराबर हम 12 बटा 15 को 3 से कहीं काटेंगे तो 3 चौक और 3 पंचे पंदा तो C1 बटा C2 बराबर 4 बटा 5 प्राप्त होता है हम देखते हैं कि A1 बटा A2 बराबर B1 बटा B2 है जो कि C1 बटा C2 के बराबर नहीं है क्योंकि देखें यहां A1 बटा A2 एक बटा 3 है और B1 बटा B2 भी एक बटा 3 है तो A1 बटा A2 और B1 बटा B2 का मान अपस में बराबर है जो एक बटा 3 है मगर C1 बटा C2 का मान 4 बटा 5 है जो कि A1 बटा A2 बराबर B1 बटा B2 के बराबर नहीं है तो हमने लिखा यहां बराबर नहीं है C1 बटा C2 के तो इस इस्थिति में यहां जो इस्थिति उत्पर जो होती है वो समिकरण का कोई भी हल नहीं है इसलिए हम यह कह सकते हैं कि समिकरण दिये गए समिकरण का कोई भी हल नहीं है क्योंकि जब A1 बटा A2 बराबर होता है B1 बटा B2 से और इसका मान बराबर नहीं होता है C1 बटा C2 से तो समिकरण का कोई हल नहीं होता है या इस प्रश्न का हल होगा कर दो